आज हम शुरुआत करेंगे अपने गृह विज्ञान परास्नातक शिक्षार्थियों को विश्वविद्यालय द्वारा दी जाने वाली स्वाध्ययन सामग्री से संबंधित व्याख्यान श्रृंखला की। अहमी गृह विज्ञान के प्रथम सेमेस्टर के शिक्षार्थियों के लिए यह व्याख्यान श्रृंखला है, जिसके अंतर्गत हम प्रथम विषय आहार विज्ञान एवं पोषण के बारे में बात करेंगे। इसके अंतर्गत आज हम इसकी पहली इकाई पोषण एवं पोषक तत्वों के बारे में जानेंगे। जैसे कि सभी जानते हैं कि आहार शरीर की मूलभूत आवश्यकता है और एक स्वस्थ शरीर के लिए संतुलित आहार लेना और उससे प्राप्त उचित पोषण अत्यंत आवश्यक है। आहार के अंतर्गत वह सभी खाद्य पदार्थ आते हैं जिन्हें हम लेते हैं, जिन्हें हम खाते हैं या पीते हैं। हमारा आहार कई छोटी छोटी इकाइयों से मिला होता है और ये सभी इकाइयाँ मिलकर शरीर को पोषण प्रदान करती हैं और ये पोषक तत्व कहलाते हैं। जब भी पोषक तत्व हम लेते हैं, अगर हम उन्हें आवश्यकता से अधिक या कम लेते हैं तो उस स्थिति को हम कुपोषण कहते हैं। और कुपोषण की स्थिति दोनों ही स्थितियों में देखी जा सकती है। जब हम पोषक तत्वों का ज़्यादा अंतर्ग्रहण करते हैं तो उस स्थिति को कहते हैं अतिपोषण, और जब कम अंतर्ग्रहण करते हैं तो उस स्थिति को कहते हैं अल्पपोषण। स्वास्थ्य की परिभाषा जान लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार स्वास्थ्य सिर्फ रोग या दुर्बलता की अनुपस्थिति ही नहीं, बल्कि एक पूर्ण शारीरिक, मानसिक और सामाजिक संपन्नता की स्थिति है। अच्छे स्वास्थ्य की कल्पना समग्र स्वास्थ्य का नाम है और एक अच्छे स्वास्थ्य के अंतर्गत न सिर्फ अच्छा शारीरिक स्वास्थ्य आता है, बल्कि इसमें मानसिक, बौद्धिक, आध्यात्मिक एवं सामाजिक स्वास्थ्य भी शामिल है। तो जब यह सभी प्रकार के स्वास्थ्य उचित होते हैं तभी एक व्यक्ति स्वस्थ कहलाता है। अतः शारीरिक विकास एवं अच्छे स्वास्थ्य के लिए मानसिक स्वास्थ्य का अच्छा होना भी परम आवश्यक है। पोषण क्या है? विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार आहार की आवश्यकताओं के अनुसार जब शरीर द्वारा भोजन लिया जाता है उस सेवन को पोषण कहते हैं। और पर्याप्त उचित पोषण, संतुलित आहार तथा नियमित शारीरिक गतिविधियाँ एक अच्छे स्वास्थ्य की आधारशिला हैं। पोषण विज्ञान किसे कहते हैं? पोषण आहार, उसमें निहित पोषक तत्व, अन्य पदार्थ, उनके कार्य, उनकी अंतरक्रियाएं और स्वास्थ्य एवं रोगों के मध्य संबंधों में संतुलन का विज्ञान ही पोषण विज्ञान है। और पोषण शरीर में होने वाली विभिन्न क्रियाओं का संगठन है जिसके द्वारा जीवित प्राणी शारीरिक वृद्धि क्रियाओं तथा क्षति के पुनर्निर्माण के लिए आवश्यक पदार्थों को ग्रहण कर उनका उपयोग करते हैं।
पोषण की कई सारी स्थितियाँ होती हैं, जैसे सुपोषण उसको कहते हैं जिसमें व्यक्ति उचित पोषण लेता है और उस उचित पोषण के द्वारा उसका शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य उचित होता है। उसमें अपनी आयु के अनुसार कार्य करने की क्षमता होती है और सुपोषण की स्थिति में व्यक्ति का स्वास्थ्य उत्तम होता है। और जैसे कि मैंने बताया आपको कि कुपोषण की स्थिति तब उत्पन्न होती है जब व्यक्ति आवश्यकता से अधिक या कम मात्रा में पोषक तत्व ग्रहण करता है। और अपर्याप्त पोषण एक कुपोषण की स्थिति है जिसमें व्यक्ति अपनी आयु व आवश्यकता के अनुरूप पोषण न ले रहा हो और इस स्थिति में एक या अधिक पोषक तत्वों की कमी पाई जाती है। जैसे उदाहरण के लिए हम मान सकते हैं, अनीमिया एक कुपोषण की स्थिति है या अपर्याप्त पोषण की स्थिति है जिसमें शरीर में लौह तत्व की कमी हो जाती है। इसका दूसरा रूप है अत्यधिक पोषण या इसको अतिपोषण भी कहते हैं, यह भी एक प्रकार का कुपोषण है। इस स्थिति में व्यक्ति पोषक तत्वों का आवश्यकता से अधिक अंतर्ग्रहण कर लेता है। जैसे उदाहरण के लिए आवश्यकता से अधिक ऊर्जा या कैलोरी का अंतर्ग्रहण मोटापे का कारण बनता है और मोटापे से संबंधित भी बीमारियाँ इसमें देखी जा सकती हैं, जैसे हृदय रोग या उच्च रक्तचाप आदि। भोज्य पदार्थों के अंतर्गत वह सभी खाने या पीने वाले भोज्य पदार्थ आते हैं जिन्हें शरीर द्वारा ग्रहण किया जाता है और ये शरीर की शारीरिक वृद्धि और विकास के लिए सहायक होते हैं। और यह भोज्य पदार्थ विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व प्रदान करते हैं। यह पोषक तत्व शरीर में अवशोषित होते हैं और विभिन्न कार्य संपन्न करते हैं। जैसे ये पोषक तत्व ऊर्जा देते हैं, शारीरिक वृद्धि करते हैं, शरीर के ऊतकों की मरम्मत करते हैं और शरीर को बीमारियों से या क्षय से बचाते हैं। भोजन के शरीर में कई सारे कार्य हैं। सर्वप्रथम भोजन का कार्य है शारीरिक कार्य, जैसे शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। शरीर में कई प्रकार की गतिविधियाँ अनैच्छिक या ऐच्छिक रूप से चलती रहती हैं, तो उनके लिए ईंधन की आवश्यकता होती है, यानी ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो हमें भोजन से प्राप्त होती है। जैसे कार्बोहाइड्रेट और वसा युक्त जो आहार होता है वह ऊर्जा से भरपूर होता है। फिर दूसरा शारीरिक कार्य है भोजन का शरीर के ऊतकों की मरम्मत करना, शरीर के ऊतकों की क्षय को रोकना या उनको क्षय होने के बाद उनका पुनर्निर्माण करना। और ये काम मुख्यतः शरीर में प्रोटीन द्वारा किया जाता है तथा इसके साथ जल और खनिज लवण भी सहायक होते हैं। ये शरीर में कोशिकाओं, मांसपेशियों और रक्त का निर्माण करते हैं। नई कोशिकाओं और ऊतकों का निर्माण करना भी भोजन का एक शारीरिक कार्य है। शरीर में ऊतकों का लगातार क्षय होता रहता है और नए ऊतक बनाए जाते हैं और इनके प्रतिस्थापन हेतु आहार में प्रोटीन, खनिज लवण और जल की आवश्यकता होती है। शरीर की प्रक्रियाओं का विनियमीय नियमीकरण भी भोजन का एक कार्य है। वसा में उपस्थित कुछ कुछ आवश्यक वसीय अम्ल, प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन और जल शरीर के कुछ निश्चित नियामक कार्य करते हैं, जैसे रक्त का थक्का बनाना, शरीर के तापमान का रखरखाव, एंजाइमों का सक्रियकरण आदि।
बीमारियों से बचाव करना भी भोजन का एक अति महत्वपूर्ण शारीरिक कार्य है, जो विटामिन और खनिज लवण कार्य करते हैं। ये शारीरिक विकास, मांसपेशियों के समन्वय, आँखों की दृष्टि, पाचन और शरीर के अन्य प्रक्रियाओं को भी विनियमित करने में मदद करते हैं। भोजन के कई सारे सामाजिक कार्य भी हैं। भोजन हमारे सामाजिक संबंधों को बताता है तथा उनमें घनिष्ठता उत्पन्न करता है। लगभग सभी जो सामाजिक कार्य होते हैं समाज में, उसमें भोजन एक अभिन्न अंग होता है, जैसे जन्म, विवाह, नामकरण, जन्मदिन आदि। शोक के अवसरों पर भी भोजन एक महत्वपूर्ण भाग होता है। जैसे कभी हम किसी बीमार व्यक्ति से मिलने जाते हैं तो हम उसके लिए फल आदि ले जाते हैं, या कभी किसी के मृत्यु होने पर भी भोज वगैरह किए जाते हैं, तो उसमें भी भोजन एक अभिन्न अंग होता है। भोजन के मनोवैज्ञानिक कार्य भी हैं। भोजन के माध्यम से व्यक्ति अपने मन की भावनाओं को, जैसे प्यार, सुरक्षा आदि, इनको संतुष्ट करता है या इनको प्रकट करता है। जब माँ अपने बच्चे के पसंद का भोजन बनाती है तो वह उसका उसके बच्चे के प्रति लगाव और प्यार दर्शाता है। भोजन जब चिर परिचित ना हो तो उसके अभाव में व्यक्ति स्वयं को अकेला और असहाय महसूस करता है। कई बार मानसिक संबंधों की निकासी के माध्यम भी भोजन बनता है, जैसे हम गुस्सा प्रदर्शित करने के लिए भोजन को नकारते हैं या इनकार करते हैं, या जब हम अकेले होते हैं तो हम भोजन पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं, बार बार कुछ ना कुछ खाते हैं, या जब बच्चों को दंडित करना हो या उनको पुरस्कार देना हो तो उनको भोजन उसका एक मार्ग बनाया जाता है। तो इस तरह से भोजन के कई सारे मनोवैज्ञानिक कार्य हैं। शरीर में कार्यों के अनुसार भोजन का वर्गीकरण किया जाता है। सबसे पहले है ऊर्जा प्रदान करने वाले खाद्य पदार्थ। इसमें मुख्यतः वसा और जो ऊर्जा युक्त भोज्य पदार्थ होते हैं उनको शामिल किया जाता है। विभिन्न शारीरिक क्रियाओं के अतिरिक्त शारीरिक तापमान को बनाने के लिए, मांसपेशियों के संकुचन के लिए, हृदय की गति को के नियमन के लिए और व्यर्थ पदार्थों के शरीर से निष्कासन के लिए भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इसमें मुख्यतः तेल, घी, मक्खन, गुड़ और कार्बोहाइड्रेट युक्त पदार्थ जैसे साबूदाना, अनाज, केला, आलू आदि इस प्रकार के भोज्य पदार्थ सम्मिलित हैं। फिर है निर्माणात्मक खाद्य पदार्थ। प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ इस श्रेणी में आते हैं जो शरीर के कोशिकाओं का निर्माण करते हैं, ऊतकों को क्षय के नए ऊतकों से प्रतिस्थापन करते हैं और इसमें पशु प्रोटीन और प्राणी जगत के प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ दोनों ही आते हैं, जैसे दालें, दूध, अंडा, मांस, सोयाबीन, भट्ट आदि। फिर है संरक्षात्मक खाद्य पदार्थ। विटामिन व खनिज लवणों से युक्त खाद्य पदार्थ इस वर्ग में आते हैं। ये हमारे शरीर की जैविक क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं तथा शरीर में नियमन का कार्य करते हैं। इन तत्वों के असंतुलन से शरीर का विकास प्रभावित होता है और व्यक्ति अनेक रोगों से पीड़ित हो सकता है। दूध, घी, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, अन्य सब्ज़ियाँ, फल आदि इन पोषक तत्वों को पाने के अच्छे साधन हैं। संतुलित आहार की कुछ मूल बातें हैं। एक स्वस्थ संतुलित आहार में सभी खाद्य समूहों के खाद्य पदार्थ शामिल होते हैं। वे भोजन जिनमें संतृप्त वसा या वसीय अम्ल, ट्रांस वसीय अम्ल और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक होती है, वो स्वस्थ आहार की श्रेणी में नहीं आते क्योंकि इनके माध्यम से शरीर में कोलेस्ट्रॉल के स्तर में वृद्धि हो सकती है। मधुमेह की रोकथाम में आहार बहुत बड़ी भूमिका निभाता है और सिर्फ़ शरीर ही नहीं बल्कि स्वस्थ त्वचा, बाल, आँख और दांतों के लिए भी एक अच्छा आहार ज़रूरी है। स्वस्थ हृदय के लिए एक अच्छा आहार ज़रूरी है। संतृप्त त्वचा, वसा, ट्रांसवसीय अम्ल, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक होने पर यदि आहार में इनकी मात्रा अधिक हो तो हृदय रोग का कारण यह बन सकता है। और आहार में यदि नमक अधिक हो तो वह उच्च रक्तचाप का कारण बन सकता है। इसलिए आहार में पोषक तत्वों को नियंत्रित कर और आहार को संतुलित बनाकर हम कई सारे रोगों से दूर रह सकते हैं। स्वस्थ संतुलित आहार एक आदर्श वज़न बनाने के लिए भी सहायक होता है। मोटापे को रोकने के लिए एक अच्छा संतुलित आहार सहायक होता है। चूँकि मोटापा कई बीमारियों का कारण होता है, इसलिए अपने वज़न को नियंत्रित कर हम एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। और हमें अपने भोजन में फल, सब्ज़ियाँ, साबुत अनाज, दालें, दूध और दुग्ध उत्पाद और प्राकृतिक तेल अवश्य शामिल करने चाहिए। इसके साथ साथ शारीरिक श्रम भी उतना ही आवश्यक है। संतुलित आहार दिमाग को तेज तथा स्वस्थ बनाता है, जिससे व्यक्ति मानसिक रूप से भी मजबूत बनता है और स्वस्थ संतुलित आहार के अभाव में व्यक्ति थकान और अन्य कई प्रकार के रोगों से ग्रसित हो सकता है। तो इस व्याख्यान में हमने जाना कि पोषण, पोषक तत्व और स्वास्थ्य और पोषक तत्वों के कार्य और संतुलित आहार का क्या महत्व है। और आने वाले व्याख्यानों में हम जानेंगे इन सभी पोषक तत्वों के बारे में कि उनके हर एक पोषक तत्व के शरीर में क्या कार्य हैं, आधारभूत खाद्य समूह क्या होते हैं, संतुलित आहार क्या होता है और विभिन्न प्रकार के आहारों का विभिन्न प्रकार की रोग अवस्थाओं में क्या कार्य होता है, क्या उनका रोल होता है, ये सब हम आने वाले व्याख्यानों में जानेंगे। धन्यवाद।